बाढ़ में राहत पैकेट वितरण के बाद अब टीम कन्हैया एक नए रूप में फिर बेगूसराय जिला के तमाम प्रखंडों में अपनी पकड़ बनानी चाह रही है और इस बार स्वास्थ्य कैंप को उन्होंने प्राथमिकता दिया है। टीम कन्हैया अपने नए नए कामों के जरिए लोगों तक जुड़ना चाहता है और इसी क्रम में आज तेघरा विधानसभा के धनकौल गांव के उर्दू विद्यालय पर टीम कन्हैया और श्रेया हॉस्पिटल इन दोनों के सामूहिक मदद से निःशुल्क स्वास्थ्य जांच कैंप का आयोजन किया गया, जहां लोगों के स्वास्थ्य की जांच की गई और उन्हें उचित सलाह दिया गया, क्योंकि अमूमन रूप से डॉक्टरी व्यवस्थाएं जो कहता है, डॉक्टरों का जो निर्देश कहता है कि स्वास्थ्य लोगों को भी वर्ष में कम से कम दो बार उनका स्वास्थ्य जांच करवाना चाहिए, जिससे कि यह पता लग पाता है कि उनकी आंतरिक स्थिति कैसी है, उनका स्वास्थ्य कैसा है, उनकी शारीरिक व्यवस्था कैसी है। इन सभी चीज़ों पर वो गहनता से सोच सकें और अपने स्वच्छ तन, स्वच्छ मन, स्वच्छ जीवन के मार्गों पर चल सके। और इसी क्रम में यह तस्वीर अपने आप में बहुत कुछ बयां कर जाता है। हालांकि पिछले बार कोरोना संक्रमण महामारी के बाद जिस प्रकार से विपक्ष में यह मुद्दा उठा था कि आज कन्हैया कुमार कहाँ है, क्या केवल चुनाव के समय ही कन्हैया कुमार सामने दिखते हैं और उसके बाद चुनाव खत्म, बात खत्म, यानी ये भी ख्याली पुलाव पकाने वाले बरसाती मेढक के रूप में आते हैं। लेकिन उन तमाम अपवादों के बीच, उन तमाम विपक्ष के हमलावर रुख के बाद एक बार फिर कन्हैया कुमार भले ही कहें तो बाढ़ पीड़ितों के बीच पैकेट वितरण में और उसके बाद अब स्वास्थ्य कैंप के रूप में कहीं ना कहीं बेगूसराय जिला के आम लोगों तक अपनी पकड़, अपनी पहुंच, अपनी पैठ बनाने में लगे हुए हैं।